नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर्स के बाद बात करेंगे INDIGO PAINTS की। सबसे पहली चीज़, दो तीन बातें आप नोट कर लीजिए। हम इस वीडियो में आपको स्ट्रैटेजी बताएंगे कि आप इंट्राडे में कैसे इसमें ट्रेड कर सकते हो, और उसके बाद सबसे बड़ी चीज़ जो आपको जाननी जरूरी है वो लिस्टिंग कितने बजे होगी। तो आपको ध्यान ये रखना है लिस्टिंग दस ए एम पे होगी। नॉर्मली जब मार्केट जो है नौ पंद्रह पे खुलती है वहाँ पर आपको स्टॉक नहीं मिलेगा, तो आप उसको ध्यान दीजिएगा कि दस बजे ही इसकी लिस्टिंग होगी, उसके बाद आप ट्रेड कर सकते हो। अभी मैं स्ट्रैटेजी आपके साथ शेयर करूँगा, उससे पहले एक दो बातें आप जान लीजिए। सबसे पहली चीज़, इस स्टॉक का जो बाजार में प्रीमियम चल रहा है वो आठ सौ रुपये पर शेयर के आसपास पहुंच चुका है, जो कि घटकर छः सौ पचहत्तर रुपये तक चला गया था, यानी कि बीस परसेंट का हमको एक जंप यहाँ पर, क्लोज टू बीस परसेंट का जंप हमको देखने को मिल रहा है प्रीमियम में। आज बाजार में जो भयंकर अपटिक आया है इसके कारण हमको प्रीमियम में इतना बढ़िया जंप देखने को मिल रहा है, तो आपके लिए बहुत पॉजिटिव न्यूज है। इसकी लिस्टिंग होने से पहले तो जिन लोगों को स्टॉक मिला हुआ है उन सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। अब हम बात करेंगे उन लोगों की जिनको स्टॉक नहीं मिला हुआ है वो कैसे प्रॉफिट कमा सकते हैं। तो जिनको मिला है उनके लिए तो सबसे बेस्ट स्ट्रैटेजी यही होगी कि आपको ये जहां पर भी मिलता है सुबह खुलते ही आपको इसको सेल करना है। कोशिश ये करनी है कि अगर आपको लगता है कि ऊपर जाएगा, जो जिसके चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं, अगर बाजार फ्लैट टू पॉजिटिव भी रहती है तो, तो ऊपर जाने के चांसेस हैं, तो आपको क्या करना है याद रखिएगा, मैं जो रूल बता रहा हूँ इसको आप नोट करिएगा। ये रूल आपको याद रखना है। बीस परसेंट आपको मतलब जैसे ही खुलती है बाजार बेच देना है, तीस परसेंट वेट करना है कि या तो पाँच परसेंट का मोमेंटम ऊपर चला जाए तब आपको बेच देना है, और फिर अगले पचास परसेंट को आपको पाँच परसेंट मोमेंटम ऊपर चला जाए तब बेच देना है, याद रखिएगा। और यही अपोजिट साइड भी, पाँच परसेंट नीचे गया अगला तीस बेच दूंगा, पाँच परसेंट और नीचे गया अगला पचास बेच दूंगा। यहाँ पर इस रूल पे अगर आप स्टिक करोगे तो याद रखिएगा ये रूल आपको बहुत ज़्यादा चांसेस में लॉसेस से बचाएगा, और वही लॉस आपको मतलब होता है ना कि जब आप कम लॉसेस लेते हो तो कम प्रॉफिट से आपका काम चल जाएगा। जब आप बड़ा लॉस लेते ले लेते हो तो आप तब आप बड़े प्रॉफिट के पीछे भागते हो, जहां पर आप बड़ा रिस्क लेते हो, जो बहुत लोगों को बर्बाद भी कर देता है। आपको ये बात पता होगी। मैंने आपको रूल बता दिया ट्वेंटी थर्टी फिफ्टी, इस रूल को आपको हमेशा अपनाना है। ये रूल बहुत ही बेहतरीन काम करता है मेरे लिए। जब भी कोई आईपीओ मुझे मिल जाता है वहाँ पर मैं इस रूल को लगा लेता हूँ, अगर मुझे लगता है कि वहाँ पर प्रीमियम ज़्यादा है और ये स्टॉक भाग सकता है तो यहाँ पर आपको प्रॉफिट होने के पूरे चांसेस होते हैं। अभी बात करते हैं क्या आप इंट्राडे कर सकते हो। जी हाँ, आप इंट्राडे कर सकते हो। देखिए सिंपली एम आई एस ऑर्डर आप इग्नोर कर दीजिए। मैं आपको बाई साइड की ही ट्रेड का ही ट्रेड देता हूँ, सेल साइड का यहाँ पर हम मैं आपको ट्रेड देता ही नहीं हूँ किसी भी आईपीओ में। मैं अभी मेल चेक कर रहा था, मेल में काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट थी कि सर स्ट्रैटेजी वाली वीडियो चाहिए, तो आप लोगों के इतने भरोसे के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए आगे बढ़ते हैं, आपको दो तीन आईपीओ दिखाना चाहेंगे। एक बर्गर किंग बहुत ही बेहतरीन लिस्टिंग हुई थी, लेकिन उसके बाद देखिए कितना पैसा इसने तहस नहस किया है। वेक्टर फूड, यहाँ पर भी मैंने आपको प्रॉफिट बुकिंग की ही सलाह दी थी, इसने हमें हमारी इंट्राडे स्ट्रैटेजी यहाँ पर फेल हो गई थी। बर्गर किंग में हमारी इंट्राडे स्ट्रैटेजी ने बहुत बेहतरीन हमको प्रॉफिट दिया था। वेक्टर फूड यहाँ पर हमारी स्ट्रैटेजी फेल हुई थी, हमने यहाँ पर लॉस बुक किया था और हमने यहाँ पर तीन बार में ट्रेड लिया था और हमको सॉरी, हमने यहाँ पर जो भी ट्रेड लिया था वहाँ हमारा लॉस हो गया था, जबकि हमारे मतलब दो ट्रेड्स में पॉजिटिविटी झलक रही थी, यानी कि हमने प्रॉफिट बुक किया था और उसके बाद तीन ट्रेड हमें लॉस जाने पड़े थे, जिसका कारण हमें ओवरऑल ब्रोकरेज और थोड़ा सा हमको लॉस हो गया था इसमें जब हमने इंट्राडे स्ट्रैटेजी लगाकर ट्रेड किया था। तो एंटनी वेस्ट हैंडलिंग सेल यहाँ पर हमारा प्रॉफिट हुआ था। और बहुत ध्यान से समझिएगा, ये सभी आईपीओ ऊपर के लेवल से भयंकर गिरावट दिखाए हैं क्योंकि ये सब प्रीमियम पे लिस्ट हुए हैं। तो INDIGO PAINTS के साथ भी यही हाल होगा। अब ये मुझे नहीं पता चलता कि वो बर्गर किंग की तरह, देखो जहाँ पर ये सिंपली लिस्ट हो रहा है, ये अपने फेयर प्राइस से अगर आठ सौ रुपये के प्रीमियम पे ये लिस्ट होता है तो अपने फेयर प्राइस से ये लगभग लगभग पैंसठ से सत्तर रुपये ऊपर लिस्ट हो रहा है और ये इसकी फेयर वैल्यू है, याद रखिएगा। प्रेजेंट सिचुएशन में मैं इनके पीयर्स से इनको कंपेयर करके देख रहा हूँ, तो इसका मतलब क्या है कि जहाँ पर ये लिस्ट होता है वहाँ पर मुझे एकदम कंफर्ट नहीं है बाइंग का, कम से कम लॉन्ग टर्म के लिए बिल्कुल नहीं है। मुझे लॉन्ग टर्म में अच्छा रिजल्ट चाहिए या फिर स्टॉक का प्राइस नीचे चाहिए, इस पे आपको ध्यान रखना है। तो जिनको भी स्टॉक मिला है वो एक स्टॉक छोड़ करके बाकी सब प्रॉफिट बुक कर सकते हैं साढ़े तेरह हज़ार रुपये का। अब आगे बढ़ते हैं, स्ट्रैटेजी क्या होगी याद रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर प्रीमियम ज़्यादा है इसलिए हम जो स्ट्रैटेजी लगाएंगे वो थोड़ा सा होगा साढ़े सात परसेंट के आसपास की गिरावट क्लोज टू, याद रखिएगा थोड़ा सा क्या कह रहा हूँ मैं, लगभग लगभग ऊपर से ये स्टॉक साढ़े सात बहुत ज़्यादा परसेंटेज टर्म्स में आपको दिखाई दे रहा होगा। जब भी ऊपर से ये स्टॉक पचहत्तर रुपये के आसपास आपको गिरावट दिखाए, ऊपर के लेवल से पचहत्तर रुपये नीचे मिल रहा हो शुरू के एक घंटे में, एक घंटे में अगर पचहत्तर रुपये आपको नीचे मिल रहा है तो आपको क्या करना है, थर्टी थ्री परसेंट, यानी कि जैसे आपको सौ रुपये डालने हैं तो वन बाई थ्री अमाउंट आप यहाँ पर डाल सकते हो। और उसके बाद अगर ये आपको सौ रुपये नीचे मिलता है तो अगला थर्टी थ्री डाल सकते हो। उसके बाद अगर ये आपको डेढ़ सौ रुपये नीचे मिलता है तो अगला थर्टी थ्री डाल सकते हो। और आपको पता है एवरेज आपका बहुत ही बेहतरीन जगह पर हो जाएगा। और उसके बाद आपको चाहिए रहेगा क्लोज टू फोर्टी परसेंट का एक बढ़िया अपटिक, जहां पर आप प्रॉफिटेबल होना चालू कर दोगे और बढ़िया ब्रोकरेज वगैरह भी आपकी वहां पर एडजस्ट होनी चालू हो जाएगी और उसके बाद आप प्रॉफिट निकाल सकते हो। मतलब मैं क्या कह रहा हूँ बहुत ध्यान से समझिएगा, पचहत्तर, सौ और डेढ़ सौ ये रुपए की फॉल आपको चाहिए तब आपको बाइंग इनिशिएट करना है। दूसरी चीज़, अगर ये दो मिनट की या तीन मिनट की आप जो कैंडल्स लगाते हो उसमें जब भी हमारा बाइंग पैटर्न जनरेट होता है, जिन लोगों के पास इंट्राडे वाला पैटर्न होगा तो आपको यहाँ पर ट्रेड ले लेना है। कहाँ पर, जब आप इस स्टॉक में आते हो, कहाँ पर, शुरू के एक घंटे में। उसके बाद ये पैटर्न आप बिल्कुल मत लगाइएगा। अब मैं एकदम सिंपल रूल आपको बता रहा हूँ। ऊपर से स्टॉक पचहत्तर रुपये फिसले, सौ रुपये फिसले, डेढ़ सौ रुपये फिसले, आपको पैसा यहाँ पर डालना है। उसके बाद स्टॉप लॉसेस आपके क्या रहेंगे मैं समझा देता हूँ। यहाँ पर जब आप लोगे इस स्टॉक को इतने रुपए पर जब आप लोगे, उसके बाद जो आपका एवरेज आएगा वहाँ से आपको इस स्टॉक में थ्री परसेंट का स्टॉप लॉस लेना है। याद रखिएगा तीन परसेंट आप स्टॉप लॉस लोगे, मैं कह रहा हूँ एक क्वांटिटी से आप ट्रेड कीजिएगा, तीन परसेंट आपको स्टॉप लॉस लेना है, पाँच परसेंट का प्रॉफिट लेना है। यानी कि अगर आप देखोगे fifteen into is to twenty five का आपका रिस्क रिवार्ड रेशियो है, यानी कि पंद्रह रुपये कमाने के लिए आप पच्चीस रुपये कमाने, सॉरी पच्चीस रुपये कमाने के लिए आप पंद्रह रुपये कमाने के लिए तैयार हो, तभी आप इसमें ट्रेड कीजिएगा क्योंकि ये वोलाटाइल रहेगा। अब एक घंटे बाद आपको क्या करना है, थर्टी रुपीज़ गिरता है तो आपको पहली किस्त इसमें डालनी है तीस रुपये एक घंटे के बाद। जैसे ही तीस रुपये गिरता है आपको पहली किस्त डालनी है, उसके बाद साठ और उसके बाद सौ। याद रखिएगा क्योंकि स्टॉक वोलाटाइल है इसलिए थोड़ा सा बड़ा नंबर दिया गया है। हम कम कमाएंगे लेकिन श्योरिटी के साथ कमाना चाहते हैं, ठीक। तो ये हो गई। और दूसरी चीज़, स्टॉप लॉसेस आपको हमेशा तीन परसेंट और पाँच परसेंट के ही रखने हैं, चाहे एक घंटे का ट्रेड हो चाहे एक घंटे के बाद वाला ट्रेड हो। बाकी एक और स्ट्रैटेजी हो सकती है कि खुलते ही खरीद ले क्या। जी हाँ, ये भी स्ट्रैटेजी आप लगा सकते हो, लेकिन स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस वहाँ पर भी आपको रखना होगा पाँच परसेंट का। अगर आप पाँच परसेंट का स्टॉप लॉस नीचे एग्जिट कर सकते हो तो खुलते ही खरीद लीजिए बीस परसेंट का। और अगर आता है जैसे कि तीन तीन परसेंट ये जैसे जैसे आपको नीचे मिलता जाता है आप वहाँ पर भी बाइंग इनिशिएट कर सकते हो। अगर मैं इसको एक नटसेल में समेटना चाहूँ तो आपके लिए क्या अपॉर्चुनिटी है, मैं मान लेता हूँ कि ये एक इंट्राडे का चार्ट हमारे लिए बन गया, ठीक। ये इंट्राडे का चार्ट मैं इसको मान रहा हूँ, डेली कैंडल पे ऐसा कुछ बन जाता है। तो ये मान लेते हैं पाँच पाँच मिनट की कैंडल है, इस वाली कैंडल पे हमको बाइंग इनिशिएट करना है, इस वाली कैंडल पे हमको बाइंग इनिशिएट करना है, इस वाली कैंडल पे हमको बाइंग इनिशिएट करना है। उसके बाद अपटिक आए, हमको प्रॉफिट में पाँच परसेंट के आसपास बेच देना है, लॉस हमको तीन परसेंट के आसपास होने लगा, हमको एग्जिट कर जाना है। याद रखिएगा क्वांटिटी साइज आपको कम रखनी है। और ये जो स्ट्रैटेजी मैं बताया हूँ बहुत मतलब बैक टेस्ट करके लाता हूँ आपके लिए, चीज़ों को समझने के लिए। अगर आपको लगता है कि इससे बेटर आपके पास कुछ है, आप बिल्कुल ये काम कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि स्टॉक बड़ा महंगा है पंद्रह सौ दो हज़ार, तो आप एक क्वांटिटी से कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर जिस हिसाब से मैंने आपको परसेंटेज टर्म्स में बताया है एक बड़ा फंड लगेगा। तो मैं आपसे कहता हूँ आप एक क्वांटिटी से कीजिए, आपके पास कॉन्फिडेंस आना ज़रूरी है। जिस दिन आप कॉन्फिडेंस ला दोगे इस बाज़ार में, उस दिन के बाद से आप पैसा कमाने लग जाओगे। याद रखिएगा, आ, हो सकता है कि आप आज, आप आज केवल दो सौ रुपये दिन का कमा पा रहे हो या फिर आप हफ्ते का दो सौ रुपये कमा पा रहे हो। आने वाले पाँच साल में अगर आप इस पे इंप्रूवमेंट करते रहे तो यही पैसा आपका दो लाख भी जा सकता है। आपको किसी को फॉलो करके नहीं देखना है कि वो लाखों दिखा रहा है, करोड़ों का प्रॉफिट दिखा रहा है, उसको दिखाने दीजिए। बहुत से लोग बर्बाद होते हैं, मेल्स आते हैं। मैंने आज देखा है लोग किस तरीके से ऑप्शन सेलिंग कर करके बर्बाद हुए हैं, ईमेल आया है उनका, मतलब क्या कहा जा सकता है। तो ऐसी सावधानी आपको बरतनी है। बहुत ही सख्त चेतावनी मैं दे रहा हूँ। जो भी मैंने आपके साथ स्ट्रैटेजी शेयर की, इसका एनालिसिस मैं, आ, वीडियो बनाऊंगा और किस तरीके से इसमें ट्रेड बना मैं आपको समझाऊंगा। ध्यान सबसे पहली वाली स्ट्रेटजी पे रखना है। इंट्राडे पैटर्न यहाँ पर फेल इसलिए हो जाएगा क्योंकि इस स्टॉक में शुरू के पंद्रह मिनट में इतना भयंकर मोमेंटम आ जाएगा, हम वहाँ पर कैप्चर नहीं कर सकेंगे। जो लोग हैवी रिस्क लेना चाहते हैं वो शुरू के कैंडल पे ही बाइंग इनिशिएट कर सकते हो और आपको स्टॉप लॉसेस को बहुत ध्यान में रखना है, जो मैंने इस वीडियो में आपको समझा दिया। I hope आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। फिर से जाते जाते कहूँगा, आपका स्टॉक एक बहुत ही हैंडसम प्रीमियम पे लिस्ट हो रहा है, तो लिस्टिंग गेन आपको मिल रहा है और मोस्ट पर्सन इस, मतलब ज़्यादातर लोग इसीलिए लगाते हैं मोस्ट पीपल कि उनको लिस्टिंग गेन मिले, इसीलिए आपने आईपीओ सेलेक्ट किया। अगर आपको कहा जाता है ये डाउन साइड लिस्ट होगा तो आप खरीदते जी नहीं। तो जब आपको लिस्टिंग गेन मिल रहा है आप प्रॉफिट बुक कर लीजिए, क्योंकि पंद्रह हज़ार के बदले आपको अगर कोई, मैं मान लेता हूँ पंद्रह हज़ार के बदले बीस से पच्चीस हज़ार कोई दे रहा है, पंद्रह दिन में दे रहा है, तो आप क्या सोचोगे यहाँ पर? कुछ जी नहीं, सोचने, सोचना ही नहीं है। अब आपको लगेगा पंद्रह वाला मान लेते हैं चालीस हो गया, पैंतालीस हो गया, फिर मैं क्या करूँगा। भाई साहब ये आपके मतलब रिस्क रिवार्ड के रेशियो के हिसाब से आपके लिए फेवरेबल नहीं है, इसलिए आपको वहाँ पर नहीं जाना है, क्योंकि हो सकता है जो आपको बीस पच्चीस मिल रहा हो यही आपको अठारह हज़ार बीस हज़ार मिलने लगा, फिर आप क्या करोगे? फिर तो आप अपना सर पीट लोगे ना। आपको जो चीज़ मिल जाए मतलब प्रॉफिट लेना सीखिए। ये बाज़ार आपको अनलिमिटेड अपॉर्चुनिटीज़ देती है, उसको ग्रैब करना सीखिए। आईपीओ का मतलब क्या होता है? किस्मत सबसे बड़ी चीज़ होती है, किस्मत आपके साथ है, उसको आपके खिलाफ मत जाने दीजिए कम से कम। नहीं तो जो लोग होल्ड भी कर रहे हैं वेक्टर फूड या बर्गर किंग, मतलब इतना बढ़िया वो लोग होल्ड करें, इतना हैंडसम प्रॉफिट उनको मिल रहा था, लेकिन नहीं बुक किया, अभी वो पछता रहे होंगे कि काश मैं बुक कर लिया होता। तो ये पछतावा आपको ना हो, चाहे Antony waste handling cell limited, ये सब कंपनियां मतलब, अ, एक ऊपर के लेवल से बहुत तगड़ी प्रॉफिट बुकिंग का शिकार हुई हैं। आपकी भी कंपनी ऐसे ही होगी, याद रखिएगा, क्योंकि वो अपने फेयर प्राइस से काफ़ी ऊपर लिस्ट हो रही है और अगर बाजार में करेक्शन आता है तो उसको भी इसका सामना करना पड़ेगा, इसलिए आपको सावधानी बरतनी चाहिए। इंट्राडे पैटर्न मैंने आपके साथ शेयर कर दिया, बहुत ही सावधानी के साथ ट्रेड कीजिएगा। अगर क्वांटिटी कम रखोगे वो आपके लिए फ़ायदेमंद है। हम कम कमाएंगे लेकिन टेंशन नहीं कमाएंगे, गम नहीं कमाएंगे। अभी के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक कर देना, चैनल पसंद आए तो सब्सक्राइब कर लेना। हम मिलेंगे फिर से, तब तक के लिए बाय बाय।